क्या बोलती पब्लिक बोले तो तकलीफ अमूल माचो पहन के नाचो।
So welcome to Insane Football Talks, your home of football reviews, tactics, controversies, जो भी होगा आपको इस चैनल पर मिल ही जाएगा गाइस। और do consider subscribing. देखो गाइस, मेरे अब वीडियो मेरे सब्सक्राइबर से ज़्यादा हो गए हैं, so it's high time that I get more subscribers to this channel. और चैनल को बढ़ाने में ज़रा मदद कीजिए। Do support us, keep supporting जो भी देख रहे हैं, do support us by smashing that subscribe button and like button as well and share it as well अगर आपको अच्छा लगे, ठीक है। सो लेट्स गेट स्टार्टेड. आज हम बात करेंगे बार्सिलोना के उस Transfer Romours के बारे में। उससे पहले, उससे पहले I hope that you are enjoying this festive season. Enjoy करिए, फुल मजे करिए, बट ध्यान रखिए कि ओमिक्रॉन फैल रहा है, so stay safe, stay healthy. तो अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो बार्सिलोना में जैसे आपको पता है, हर एक दिन, हर एक दिन कुछ ना कुछ रूमर्स आते ही रहते हैं और कुछ ना कुछ बातें होती ही रहती हैं। तो आज बात होगी उन्हीं रूमर्स के बारे में, उन्हीं हाइपोथेटिकल क्वेश्चंस के बारे में जिन्हें हमें आंसर करना है। अब वो क्वेश्चंस क्या है? क्या हम De Ligt को साइन कर पाएंगे? पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन, क्या हम Haaland को साइन कर पाएंगे? तीसरा क्वेश्चन, क्या हम इन दोनों को रजिस्टर कर पाएंगे? चलो पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्या हम De Ligt को साइन कर पाएंगे? ऑब्वियसली, क्या हम साइन नहीं कर पाएंगे? साइन कर पाएंगे, जरूर कर पाएंगे। क्या हमारे पास पैसे हैं? अब वो एक चिंता का विषय है, क्योंकि देखो यहाँ पर बार्सिलोना के पास पैसे हैं, बट इन दोनों में से किसी एक को साइन कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि अभी जो हमने साइन किया एक नई कंपनी के साथ डील, उन्होंने हमें हाफ अ बिलियन रुपीस दिए हैं, फाइव हंड्रेड मिलियन रुपीस दिए हैं। स्टाफ की जो सैलरी है वो पे कर सके, प्लेयर्स की सैलरी पे कर सके, उसके बाद थोड़ा डेप्थ निकाल सके और उसके बाद हम थोड़े साइनिंग्स कर सके। और हमने देखा, हमने किया साइनिंग Ferran Torres की, बट क्या हम De Ligt की साइनिंग कर पाएंगे? देखो पहली बार De Ligt का एजेंट कौन है? मीनो रायोला। भाई कमीशन तो कहीं ना कहीं से खाना है, और उसके बाद De Ligt हमें 55 टू 60 मिलियन के नीचे नहीं मिलना, कहीं से, कहीं से भी नीचे नहीं मिलने वाला है इसके। और ऊपर से हमारे सैलरी कैप के लगे हुए, और सैलरी कैप क्या है? देखो अब ला लीगा का ये रूल है कि आपकी सैलरी कैप 70% होनी चाहिए, मतलब आपकी इनकम होगी जितनी भी उसका टोटल 70% ही आपके वेज बिल में जाना चाहिए। मतलब 70 जो 100% है, समझो आपकी इनकम 100% है, उसमें से 70% जो इनकम होगी वो आपके प्लेयर्स के वेजेस में जाएगी, आपके स्टाफ के वेजेस में जाएगी। बट बार्सिलोना में ऐसा नहीं है, बार्सिलोना में 95% है। ये भी बहुत ज़्यादा था जब लियो मेसी था। अब वो गलती लियो मेसी की नहीं है, गलती बार्टोम्यू की है। बट सीन ये हो गया था कि अब लियो मेसी तो था, and as you know Leo Messi will be highest paid player in any team, right? So वो था, और तब हमारी सैलरी कैप थी 110%, 110, समझ रहे हो भाई, 110। और लियो मेसी जाने के बाद भी कुछ कम नहीं हुई है, 95% पर अटकी है अभी भी, 95% पर। उसे कम कर कर हमें 70% पर लाना है, उसे ट्राई कर रहा है। अब कैसे होगा वो, पहले डेडवुड निकालो। अभी डेडवुड कौन कौन है यहाँ पर, कुटिन्हो हो गया, उमटीटी हो गया, और जो हमें प्लेयर्स नहीं चाहिए जैसे कि डेमिल, जैसे कि बार्सिलोना काउंट नहीं कर रही, Xavi काउंट नहीं कर रहा उस पर, और क्योंकि हमें 10 मिलियन भरने पड़ेंगे उसकी पेरेंट क्लब को, तो हमने कह दिया उसे you look for another club. ठीक है, ये तो ठीक हो गई, बट थोड़ा अच्छी तरीके से बोलना चाहिए था, ये अलग बात है। But going on to De Ligt, क्या हम साइन कर सकते हैं? बिल्कुल साइन कर सकते हैं। क्या हम रजिस्टर कर सकते हैं? अब यहाँ पर क्वेश्चन है, क्योंकि जैसे कि आपको पता चल ही गया होगा बार्सिलोना की सैलरी कैप कितनी है, 95%, और, और अगर उस पर आप De Ligt को साइन करोगे वो कहीं ना कहीं इंक्रीज होने वाली है बिना डिपार्चर्स के, बिना डिपार्चर्स के, ठीक है। तो कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं क्या इंक्रीज हो ही जाएगी, 100% के पार चली जाएगी। तो ऐसा नहीं होने देगी ला लीगा, ला लीगा रिस्ट्रिक्ट करेगी बार्सिलोना को, और ला लीगा के रूल्स कुछ बार्सिलोना को हेल्प नहीं करते, क्योंकि जैसे आपको पता है ला लीगा प्रेशर करेगी बार्सिलोना को to sign the CVC deal. अभी सीवीसी डील क्या है आपको पता चल ही गया होगा मेरे प्रीवियस वीडियो में, अगर आपने वो भी नहीं देखी तो लिंक फ्लैश हो रही होगी ऊपर, तो please check it out. La Liga impose करेगी कि बार्सिलोना को to sign the CVC deal. अब वो करेगी क्या नहीं, वो बार्सिलोना पर है, क्या उन्हें वो इंप्रूव्ड सीवीसी डील मिल पाएगी या नहीं, वो बार्सिलोना पर है, वो हमें बाद में पता चलेगा। बट इस हिसाब से हम De Ligt को साइन नहीं कर सकते, साइन नहीं रजिस्टर नहीं कर सकते। अब देखो हमें यहाँ पर तकलीफ कहाँ आ रही है कि हम Ferran Torres को भी रजिस्टर नहीं कर पा रहे फिलहाल, हमें उसके लिए सैलरी रिड्यूस करनी होगी या डिपार्चर्स तो चाहिए ही, हमें गारंटीड डिपार्चर्स चाहिए जनवरी में टू रजिस्टर Ferran Torres. और अगर हम समर में अगर देखने गए कि हमें साइन करना है De Ligt को या Haaland को, हमें डिपार्चर्स तो वहां पर भी करने होंगे। अब देखो उमटीटी कुटिन्हो की बात अलग, बार्सिलोना में हर एक प्लेयर की सैलरी जो बार्टोम्यू के एरा से चली आ रही है बहुत ज्यादा है, हद से ज्यादा सैलरी दे रहा था, हद से ज्यादा सही में, और वो सैलरी हमें भारी पड़ रही है क्योंकि हम अगर किसी दूसरे क्लब के पास जा रहे हैं किसी लोन डील के लिए या परमानेंट डील देने के लिए, कोई भी क्लब उसका एक पोर्शन, एक परसेंट क्या मतलब एक पोर्शन ऑफ सैलरी भी नहीं भरना चाहता उन प्लेयर्स का, क्योंकि देखो वो फिलहाल तो अनप्रूवन है, बार्सिलोना में वो अनप्रूवन हो गए, बार्सिलोना में they are not playing well, तो कहीं ना कहीं उनके परफॉर्मेंस पर अफेक्ट गिरा, अफेक्ट गिरा मार्केट वैल्यू पर भी, और मार्केट वैल्यू बहुत नीचे चली गई, और मार्केट वैल्यू से ज़्यादा तो हम उन्हें पैसे दे रहे हैं, तो वो कैसे करेगी दूसरी क्लब अफोर्ड, वो नहीं कर सकती। और, और ये, ये सही बात भी है, क्यों करेगी भाई। तो यहाँ पर एक ही रास्ता बचता है, टर्मिनेशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। बट ये बहुत रिस्की है, यहाँ पर क्लब भी बैकफायर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ये बहुत रिस्की है। Termination of contract is the only thing that we can do right now. अगर वो नहीं माने बार्सिलोना छोड़ना या फिर कोई क्लब उन्हें नहीं लेना चाहती, तो termination of contract is the only thing that we can do. But going on to De Ligt, हम रजिस्टर नहीं कर पाएंगे। Being serious, I am being serious, हम उसे रजिस्टर नहीं कर पाएंगे। यस आ गया, डिफेंस इंप्रूव होगी, बहुत से मतलब अच्छे अच्छे काम होंगे हमारे लिए, रजिस्टर नहीं हो पाएगा। झोलझाल करना होगा लापोर्ता को, और वो करने में माहिर है और वो कर भी लेगा, बट इस हिसाब से तो बहुत मुश्किल लग रही है De Ligt की साइनिंग, भाई बहुत मुश्किल लग रही है। बट अगर हम Haaland पर चले जाए, अब Haaland की सिचुएशन थोड़ी अलग हो सकती है। अब देखो Haaland अगर हम De Ligt को नहीं ले, हाइपोथेटिकली स्पीकिंग अगर हम De Ligt को नहीं ले, De Ligt के पीछे हम शायद से नहीं पता हम जाएंगे क्या नहीं, बट हाइपोथेटिकली अगर हम Haaland को ले भी ले, समझो हमने उसे 80 मिलियन में ले भी लिया, उसके एजेंट की कमीशन होंगी, उसके फादर की कमीशन होगी, और फिर Haaland के जो वेजेस होंगी वो होगी। अब क्या Haaland, अब क्या Haaland सैलरी रिड्यूस करने हाँ बोलेगा, अपनी सैलरी रिड्यूस करने मानेगा? अब मैं एक बात बोल रहा हूँ आपको, दिल से कहना मुझे, हाँ या ना, दिल से कहना, सही में बोल रहा हूँ, मैं स्पाइडरमैन के स्पॉयलर्स दे दूंगा अगली वीडियो में, सही में दिल से बोलना। क्या आपको सही में लगता है Haaland उसी टीम में जाएगा जिसमें किलियान एम्बाप्पे जाएगा? देखो किलियान एम्बाप्पे को तो जैसे कि आपको पता है रियल मैड्रिड में जाने ही वाला है, और रियल मैड्रिड Haaland को भी परस्यू कर रही है, तो क्या आपको सही में लगता है Haaland वही जाएगा जहां पर किलियान एम्बाप्पे जा रहा है? ना, बिल्कुल भी नहीं, खत्म, टाटा बाय बाय, कहानी वहां ही खत्म हो जाती है। Haaland को एक ऐसी टीम चाहिए जो उसको एक स्पॉटलाइट दे, और वो फिलहाल उसे बार्सिलोना में मिल सकता है, किसी और टीम में मिल सकता है, मैड्रिड में नहीं मिल सकता। कि मैड्रिड में अगर किलियान एम्बाप्पे चलेगा, स्पॉटलाइट तो किलियान एम्बाप्पे पर रहेगा। देखो गैलेक्टिको अलग थे, गैलेक्टिकोज अलग थे, ये अलग है। This are these are future greats, हम इन्हें फ्यूचर ग्रेट्स की तरह देखते हैं, हम इन्हें ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम्स की तरह देखते हैं फ्यूचर में जाके, क्या पता आगे जाके हक दे, बट फिर भी फिलहाल तो देख रहे हैं ना हम उनके स्टैट्स के बदौलत, वो जो खेल जैसे खेल रहे हो उसकी बदौलत। तो Haaland वैसे टीम को प्रीफर करेगा जो उसे स्पॉटलाइट में रखे। और ऊपर से अगर समझो बार्सिलोना में, हाइपोथेटिकली बोल रहा हूँ, अगर आ भी जाए, अगर बार्सिलोना साइन कर ले, हमारे लिए बहुत एक अच्छी बात हो सकती है, क्योंकि जहां पर Haaland वहां पर मार्केटिंग। मीनो रायोला मार्केटिंग में जबरदस्त है, आप कुछ भी कह लो, मीनो रायोला का मार्केटिंग में बहुत जबरदस्त हाथ चलता है, बहुत जबरदस्त हाथ चलता है। और अगर आपने देख भी लिया होगा भाई, उसके एजेंट जितने भी है, मार्केटिंग मार्केटिंग उनका बहुत तगड़ा होता है। और जिस टीम में Haaland जाएगा वहां पर रेवेन्यू तो आना ही है, तो क्यों ना बार्सिलोना साइन कर ले। पर पर बात वही आ जाती है that can Barcelona register him. अब यहाँ पर भी हमें डिपार्चर्स चाहिए, हमें वो पैसा चाहिए कि हम उसे साइन कर सके, वो हमें डील में मिल चुका है, शायद डील में मिल चुका है, ये कह रहा हूँ मैं, डील में मिल जाएगा या हमारी थोड़ी फाइनेंशियल इंप्रूवमेंट्स हो जाएंगी, तो शायद से हम उन्हें रजिस्टर कर पाए दोनों को, De Ligt या Haaland. मैं तो चाहता हूँ भाई एज अ बार्सिलोना फैन, मुझे बहुत खुशी होगी अगर दोनों आए, but being realistic, being economically aware of situation around Barcelona, मुझे नहीं लगता कि हम दोनों को रजिस्टर कर पाएंगे। लिटरली हम दोनों को रजिस्टर नहीं कर पाएंगे, किसी एक को ही रजिस्टर कर पाएंगे, क्योंकि हमें अभी ही डैनी अल्वेस और Ferran Torres को रजिस्टर करने में इतनी तकलीफ हो रही है, तो आप सोचो अगर हमारे पास De Ligt और Haaland आ गए तो कितनी ही तकलीफ हो जाएगी। और एक न्यूज़ आ रही है Jose Gaya के बारे में, तो अगर आपको पता नहीं Jose Gaya कौन है, he is a left back for Valencia और बार्सिलोना बहुत पहले से, बहुत पहले से उसे परस्यू कर रही है। देखो we are lacking for the full backs और Xavi मुझे नहीं लगता कि डेस्ट पर उतना ट्रस्ट करता है, और डेस्ट मार्केट पर है, डेस्ट मार्केट पर है और टीम्स उसके लिए बिड लगाएंगी। अब वो बार्सिलोना पर डिपेंड है। देखो डेस्ट अभी यंग है, डेस्ट के पास बहुत इंप्रूवमेंट्स है, इंप्रूवमेंट्स करने हैं डेस्ट को, तो इसीलिए Xavi उसे एक बेनिफिट ऑफ डाउट दे रहा है कि वो इंप्रूव करेगा आगे, बट उसे वो कांस्टेंट लेवल दिखाना होगा। अगर वो नहीं दिखा, ये देखा बार्सिलोना में नहीं दिखा रहा था वो कांस्टेंट लेवल, ठीक है, इसीलिए मार्केट पर गया हो और उसे बहुत इंप्रूव करना है। अगर वो इंप्रूव कर लेता है, अगर वो कांस्टेंट अपनी परफॉर्मेंस देता है, वी विल बी हैप्पी. हमें क्यों नहीं, उसके पास वो एबिलिटी है वो कांस्टेंट परफॉर्मेंस देने की, और हमें खुशी भी होगी, बट फिलहाल नहीं दे रहा और Xavi के प्लान्स में मुझे नहीं दिख रहा, सही में स्पीकिंग फ्रैंकली मुझे नहीं दिख रहा Xavi के प्लान्स में लॉन्ग टर्म में, जब तक वो परफॉर्मेंस नहीं देता है। तो इसीलिए उसे मार्केट पर डाला गया। यंग है, पैसे भी मिल जाएंगे forty to forty five million, तो हम उससे एक नया प्लेयर साइन भी कर सकते हैं। एंड अगर कैश इन हो गया तो हम शायद से Jose Gaya पर जा सकते हैं, क्योंकि बार्सिलोना से बहुत पहले से परस्यू कर रही है और बार्सिलोना के टारगेट पर वो रहता ही है। हर एक सीजन में उसका रूमर आता है कहीं ना कहीं बार्सिलोना के साथ। And I think if we get the money we can go for Jose Gaya and it will be good option. हमने देखा है उसकी एबिलिटी क्या है। तो क्या लगता है आपको इन Transfer Romours के बारे में, क्या over the top transfer rumours है या आपको लगता है रियलिस्टिक है? मुझे कमेंट्स में बताइए अपने ओपिनियंस, और मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए good bye, take care, peace out, और सावधान रहे, सतर्क रहे, देखते रहे Insane Football Talks for more football related content, and I take a leave, peace out.